आप देख रहे हैं STV Ladakh, आवाज़ घर घर की।
का जो कैंपेन राहुल जी ने शुरू किया है, वो वैसे तो कांग्रेस पार्टी हमेशा से, आप लोगों ने हमें लेह में भी देखा होगा, जब जब हमारे पास कोई मुद्दा आता है तो हम बिल्कुल नहीं कतराते हैं कि प्रेस वालों को रिक्वेस्ट करके उसको मीडिया के थ्रू एडमिनिस्ट्रेशन तक पहुंचाए। लेकिन आज जब नेशनल लेवल पे राहुल गांधी जी का जब पार्लियामेंट में कांग्रेस पार्टी को बोलने नहीं दिया जाता है, माइक बंद कर दिया जाता है, कैमरा उनसे हटा दिया जाता है, तो उन्होंने तय किया पिछले भारत जोड़ो यात्रा से और भारत जोड़ो न्याय यात्रा से कि वो अब सड़क पे उतर के लोगों से डायरेक्ट बात करेंगे। मीडिया तो ज़्यादातर देश में ज़्यादातर मीडिया, मेन स्ट्रीम मीडिया बिक चुकी है, उस हिसाब से उन्होंने ये तय किया। तो अब इस भारत जोड़ो न्याय यात्रा में किस तरह की न्याय की बात कर रहे हैं हम? एक सबसे ज़रूरी जो हम यूथ कांग्रेस और यूथ Ladakh, इंडिया के यूथ को जो डायरेक्टली जिसका कनेक्शन है वो है रोज़गार का। तो रोज़गार दो न्याय दो की जो कैंपेन है, उसमें हम आप लोगों से विनती करना चाहते हैं अपना सपोर्ट दिखाने के लिए और एक तरह से ये भी दिखाने के लिए गवर्नमेंट डेटा ना छुपा ना पाए। गवर्नमेंट जो है आंकड़े छुपाते हैं, तो इसीलिए आप अगर इस नंबर पे 8860812345, बड़ा आसान नंबर है, 8860812345 पे एक मिस कॉल मार देंगे तो दिख जाएगा कि कितने लोग Unemployment से जूझ रहे हैं। ज़रूरी नहीं है कि आपको जॉब नहीं मिल रहा हो, आपके बेटे को नहीं मिल रहा हो तो उसकी तरफ से आप मिस कॉल मार दीजिए। जहां भी आपको, या आपको लग रहा है कि देखो मेरे मोहल्ले में, मेरी गली में, मेरे, मेरे गांव में बहुत Unemployment है, तो आप मिस कॉल मार दो। इससे देश को पता चलेगा, युवाओं को पता चलेगा कि वो, जैसे हमें लगता था Ladakh में ही है, मोदी जी ने 2 करोड़ जॉब का वादा किया था, 2 करोड़ जॉब का वादा किया था, कहाँ गए दो? कल को यही लोग आके कहेंगे जी ये तो चुनाव, चुनावी जुमला था। तो वैसे ही हमारे एमपी साहब ने 6471, मैं हर बार कहता हूँ, 6400 भी बोल देते तो मान जाते, 6000 बोल देते तो मान जाते, 6500 बोल, 6471 करके एक भी गिनाते थे। कितने आए उसमें से, 71 में से? हमें पता है ना। Ladakh पुलिस को हम अप्रिशिएट करना चाहते हैं। Ladakh पुलिस ने बिना किसी डिपार्टमेंट की, किसी उसके सपोर्ट के फटाफट उन्होंने जल्दी जल्दी रिक्रूटमेंट करके अपने जो ज़रूर, ज़रूरतें हैं वो पूरी करी। उनको अप्रिशिएट भी हम करना चाहते हैं। ऐसा नहीं है हम यहाँ अपोजिशन में बैठे हैं तो सिर्फ हम अपोज ही करते रहेंगे, लेकिन हर चीज़ का क्रेडिट जब जामयांग साहब आके लेने की कोशिश करते हैं तो उनको ये लगता है कि भाई हम इंडिया, ये Ladakh के युवा को कुछ भी बोल देंगे वो चल जाएगा उनके साथ, ऐसा नहीं है। तो हम इस Unemployment के खिलाफ जितना हमने आज तक बोला, अगर हम पावर में होते तो हम और ज़ोरों शोर से बोलते। अगर LHDCs अब जाके इसके बाद NC Congress के कोएलिशन में आया, अब कांग्रेस की भी बारी आएगी, तब हम और ज़ोरों शोर से बोलेंगे। लेकिन काश हम पावर में होते या लेह में जैसे काउंसिल हमारा होता, तो हम यूटी एडमिनिस्ट्रेशन के सामने एकदम रोज़ उनको, उनके दरवाजे पे जाके रोज़ उनको परेशान करते कि भैया कब तक आप हमारा काम नहीं करोगे, कब तक आप चुप रहोगे, कब तक आप लोग, रिक्रूटमेंट रूल बनने में कितने साल लग गए यार। अगर ये हालत होनी थी तो आप पहले ही J&K का कंटिन्यू कर लेते भाई। तो ये सब ऑपोजिशन में हम ज़्यादा से ज़्यादा इनको जगा सकते हैं। ऐसा नहीं है कि हम इनसे लड़ने के लिए आए हैं, पर्सनली हमारा कुछ नहीं है, पर इनको जगाना हमारा काम है, इनको याद दिलाना हमारा काम है, ये कहना कि भैया आप कहीं भटक तो नहीं रहे हैं, ये कहना हमारा काम है। अगर हमारे पास दोनों काउंसिल्स ही तो हैं, और कौन है? दोनों काउंसिल्स हैं जिसमें हमारे चुने हुए लोग हैं। अगर वो ही नहीं बोलेंगे, आज तक अगर MP साहब हमारे Ladakh के अगर रिप्रेजेंटेटिव हैं, अगर वो एक powerful constitutional position पे हैं, तो उनको आगे बढ़कर सेक्रेटरीज को बुला के उनका, यार, ब्यूरोक्रेट्स को कौन वो करेगा, उनका वो कौन पकड़ेगा अगर वो काम नहीं कर रहे हैं? तो हमारे पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव ही करेंगे ना। तो MP साहब ने आज तक कितनी बार बोला पब्लिक में, बताइए, लोगों को कब तक उन्होंने ये हम तक पहुंचाई बात कि मैंने आज LG साहब को बुला के ये हमारे तरफ से, रूलिंग पार्टी की तरफ से मैसेज पहुंचाया है, है ना? सिर्फ ऐसी रिक्वेस्ट तो चलो हमारे एक गांव के सरपंच भी आके कर सकते हैं ना भाई, आप एक कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट पे हो, पूरे Ladakh का आपको रिप्रेजेंटेशन है, रिप्रेजेंटेटिव आप हो हमारे, तो कितनी बार आपने सेक्रेटरीज को बुला के, कितनी बार आपने अपना पावर दिखाया Ladakh के हित में? तो ये हम आज मीडिया के थ्रू कहना चाहते हैं कि एक तो Unemployment वाला इशू कभी भी, जब तक ये लोग जेन्युइनली इस चीज़ को सॉल्व नहीं करेंगे, तब तक हम इस मुद्दे को उठाते रहेंगे। एक दूसरी बात, एक पहली बार, पहले भी हम एक बार कह चुके हैं, हम ये Ladakh वालों को एक एग्जाम्पल, एक मैसेज देना चाहते हैं, एक एग्जाम्पल की तरह सेट करना चाहते हैं कि अब वो दौर गया जब आप लेह कारगिल के नाम पे लड़ाई करवा सकते थे, वो दौर जा चुका है। आज आप देख रहे हैं लेह और कारगिल दोनों के यूथ लीडर्स साथ में बैठ के हर जगह कैंपेन पे भी जा रहे हैं। LHDC Kargil के इलेक्शन से ये शुरू हो चुका है। हमने पहला प्रदेश यूथ कांग्रेस का स्टेट एग्जीक्यूटिव कारगिल में कराया जानबूझ के, नहीं तो ऐसा होता है कि भाई सब कुछ लेह में क्यों हो रहा है, सब कुछ लेह में क्यों हो रहा है। तो ये हम लोग एक एग्जाम्पल, एक नया पॉलिटिक्स Ladakh में शुरू करना चाहते हैं, जिसमें लद्दाखियत को हम आगे रख के ले कारगिल, वोट मुसलमान ये ना कह के साथ में हम लोग Ladakh के डेवलपमेंट के लिए मिलकर काम करना चाहते हैं। ये भी हम एक एग्जाम्पल सेट करना चाहते हैं। वरना कहते हैं कि आज इतना कुछ Ladakh में डेवलपमेंट हो रहा है, कहने के लिए कहते हैं, पर उस चीज़ में मुझे लगता है कि हम लोग लद्दाखियत को ना भूल जाएं। पहले था, पहले।